अब ये सारा भारत खास और आम सारे दुनिया का बर्स्तान बनने वाली हैं तो पहले से ही तुम समझ लो ना ये सब मरे परे हैं अभी तो हमें वैंकुंठ जाना है इसलिए हमें वैंकुंठ में जाने का पुर्शारत करना चाहिए बाबा कहते हैं बच्चे समझते हैं अब बाप दादा आई हैं शिव बाबा ब्रह्मा के रत में आ करके रती बनते हैं ऐसे नहीं किर्शन को ये अर्जन का रती बना हैं वो तो इस थूल रत और वो सब दिखाते हैं नहीं अभी तो परमपिता परमात्मा इस ब्रह्मा के रत पर बैठ करके तुमको ये सारी बातें समझा रहे हैं वैसे बाबा तो बहुत विजी रहते हैं फिर भी कहते हैं मैं अभी आया हूँ इस पत्त दुनिया को पावन बनाने के लिए तो देखो मुझे कितने रूप धारन करते परते हैं क्योंकि बिजी रहता है कोई साक्यात किसको किसको किसका साक्यात कार हर एक भगत अपने अपने रिती से करते हैं जो नौदा बक्ती करते हैं तो उन्हों को तो मुझे साक्यात कराना ही पर हैं तो मैं कितने रूपदारन करता हूँ बहुतों की जोगती जगाता हूँ इसलिए बाप कहते है बचे मेरे से यूग लगाओ ये पेटरोल डालो कौन सा पेटरोल ग्यान का पेटरोल डालो जो बाबा हमें समझते रहते हैं दीवा बुझ जाता है तो घरी घरी गिर्ट डालते है ना तो बाबा कहते है अब पूरा पूरा यूग मेरे साथ लगाओ ये तो जानते हो बाप इस ब्रह्मा के तन से हमको परानी आया है भगवानों बचे हैं बगवान क्या कहते हैं बस भगवान कितनी सहद बात कहते हैं सीधी सीधी बच्चे मुझे याद करू देखते हो मौत तुमारे सामने से पर खरा है छोटे बरे सबका मौत होना ही हैं क्योंकि ये है ही मिर्टियू लोग मैं तो आया हूँ अमर लोग से अमर नात बाप तुमारे पास आया है अमर कथा सुनाने अमर कथा सुन करके तुम भी अमर बन जाएंगे तुम हो पार्वतिया अत्वा सीताएं अब तो सब रामन के जेल में परे हुए हो शोक वाटका में परे हो बापा करके तुम को अशोक वाटका में ले जाते हैं वहाँ कोई शोक रहता ही नहीं तुम बाबा कहते है अभी तुम बच्चों को राइट और रांग को सोचने की बुद्धी मिली है राइट क्या है रांग क्या है पुन्ज कैसे होता है पाप कैसे होता है अभी तुम ये सब बातें समझ गए हूँ तो अब तुम्हें समझ करके कदम आगे उठाना चाहिए अगर बाप से योग टूटा तो माया पाप करा ही देंगी ये निश्च जानो क्योंकि इस समय तो सारवत्र माया तमो प्रधान है इसलिए तुम बच्चों को बाबा कहते कदम कदम पर सावधानी से चलना है श्रीमत पर चलने में कोई नुकसान नहीं है मनिश तो बिचारे भगवान को पहचानते नहीं है अभी तुमें तो बाब कहते है बचे मैं आया हूँ खास तुमें ये सिख्या देने के लिए बाबा कहते है तुम मेरे बचे मुझे तो प्रानों से भी प्यारे हूँ जानता हूँ मैं देखो बाब को कितना प्यार है हम बचों के लिए और कितना रहम है हमारे पार जानता हूँ मैं क्या बाबा जानते है कि तुम बचे अभी बहुत दुखी हुए हो अब मैं तुमको आया हूँ सुखों की दुनिया में ले चलने के लिए बचों में कोई सगे होते है सगे अर्थात सौते ले तो बाब तो तुम्हें सगे और लगे का अर्थ समझा रही है अब सगे बचों पर बाबा का ध्यान तु रहेंगा ना सगे राजाई का वर्सा लेंगे सगे कौन जो बाब पर बलिहार जाते हैं लगे तु फिर जा का वर्सा लेंगे क्योंकि इतनी सारी डीटी किंगडम बननी हैं अभी तुम तुम बचे जो बाब के सनमखाए हो और बाब से सुनकर के अपना पुर्शारत कर रहे हो बाबा कहते हैं तुम बच्चे तो अब राजाई पाने के लिए पुर्शारत कर रहे हो पिर जा तो आगे आती रहेंगी तो राजाई पाने के लिए पुर्शारतियों को पहले पहले किस बात का ध्यान रखना है पहले पहले मुख्या बात है पवित्रता की अगर विकार का विकलप आया तो क्या करो बाबा कहते हैं देखो रहम दिल बाब अगर संक्लप आया भी विकलप आया भी परन्तु कर्मेंद्रियों से करम में नहीं आऊ अगर क्रोध आया तो मुख से गुसा नहीं करना चाहिए अगर तुमारे में भूत होंगा तो पिर लक्ष्मी से को कैसे वरेंगे जिन में पांच विकार हैं उनको तो बंदर कहा जाता है बाबा ने तो तुम बच्चों को बाबा तो तुम्हें अभी बंदर से मंदर लाइक बना रहे हैं तो वो है ना बुरा ना बोलो बुरा ना सुनो बुरा ना देखो ये वो बंदरों का खिलोना बना हुआ है तु माबा बता रहे हैं कि मैंने अभी वो जो बंदरों का खिलोना मैंने इस बच्ची नलनी बच्ची का वो बनाया है आप लोगोंने देखा होगा यह बहुत पुरानी बात है बीच में भी यह मुली चली ती तो दिखाया गया था नई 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 नल नई बान जो नई नई आया थी न, तो जैसे जैसे तुरा सूनती जाती थी, बाबा का अच्छा लगता था, तो बाबा समधता था कि ये लग जाए तो उस alors भापने-पोर ये मेंशन के सामने थी और अपने ही सामने फोटोग्राफर के पास बेच करके और फिर वहाँ हम थी और मैं समझती हूं दारा आनद किशूर थे वो उसको लेके गए थे निखाल में के लिए तो बाबा बता रहे है कि नलनी बच्ची का फोटू डाला है इसमें टाक नो इवेल, सेंटर खोल करके दिया है जो कुछ पुझी थी सब बेच कर बच्ची नलनी को दे दिया अर्थात उसको सेंटर खोल के दिया जैसे बाप ने सब माताओं को दे दिया वैसे काकु भाई ने भी अपनी बच्ची को दे दिया समझा ये भी कन्या है क्यों न इन से शुबकारी क कराओं बची ने कहा मैं शादी नहीं करूंगे भल ये सब पैसा इस कार्य में लगा दो मैं पतित दुन्या को पावन बनाने की शेवा करूंगी भल भल काकुबाई को बचे भी थे परन्तु वारिस बची को बना दिया उनका कितना उंच पद हो जाएंगा बहुत उंचा पद पाएंगे ये जो गाट कोपर का सेंटर है बुंबई में वो काकुबाई ने नलनी बेन को बना के दिया बहुत उंचा पद पाएंगे बहुतों की आशीर वादे उनके सिर पर आएंगी क्योंकि ये है गाडली हस्पिटल हस्पिटल कहो अत्वा कालेज कहो ये है गाडली का इस समय तो मनुशों की चलनी ऐसी है जो सब पाप के खाते में ही लगा देते हैं पाप करते भी है और करते भी रहते हैं तो पाप आत्मा बन पड़े है अभी बाबा कहते हैं बच्चे मेहनत करो तुम्हारे सिर पर पाप का बूजा बहुत है निरंतर याद करने का बहुत अच्छा पुर्शारत करो जब अभी से पुर्शारत करेंगे तो अंत में वो अविश्था बन जाएंगी देखो सन्या से भी कई अच्छे तपस्वी होते हैं बैठे बैठे शरी छोड़ देते हैं कि हम अभी डाकर के ब्रम में लीन होते हैं बस ऐसे समझते हैं ऐसा कहें शरी छोड़ देते हैं ऐसे भी कहीं होती है फिर उस समय बहुत सनाता चान जाता है ये बाबा, ब्रह्मा बाबा अपने अन्वा की बात सुनाती है हुवायु मंदल फिर हो जाता है सनाते का तो बाबा अपना सुना रही है अच्छा भी बाब कहते है तुम बच्चे हो कौन? कितना उच्चा टाइटल? तुम बच्चे हो सुन रही हो कुमारिया कितना बाबा उच्चा टाइटल दे रही है बनाओ लाइक अपने को ऐसा बाबा कहते है तुम बच्चे हो स्रिष्ठी के पापा आत्मा को पुन्या आत्मा बनाने वाली सची सची ज्ञान गंगा है कुमार्या सची सची बनेंगी ज्ञान गंगा है या पराई करेंगी नौकरी करेंगी और शेवा करेंगी जितनी हो सकेंगी उतनी करेंगी जितने उतनी काईसा आप नहीं रखना है अपनी अपनी जीवन शेवा में देनी है बाप कहते हैं तुम बच्चे हो श्रिष्टी के पापात्माओं को पुन्यात्मा बनाने वाली सच्ची ज्यान गंगा हैं गंगा के किनारे पर देवताओं का मंदर देवियों का मंदर होता है दिखाते हैं नाम रखा है गंगा अब पानी के नंदी तो पतित पावन हो नहीं सकते न देवताईं पतित पावन है जिन देवताओं की पूझा करते हैं वो समझते हैं ये देवताओं ही पतित पावन है पतितों को पावन करने वाले वो देवताईं पावन है पतितपावन नहीं है, उनों को पतितपावन का पता ही नहीं है बाबा करते हैं, वो समझते हैं, कि ये देवत्नाइं पतितपावन है न देवत्नाइं पतितपावन है, न पाने की नंदी पतितपावन है है पतित पावन तो कौन है कौन है पतित पावन बोलो बर्यावास से पतित पावन बाबा कहते तुम ब्रह्मान हो उन्होंने ही उन्होंने तो गंगा पर देवियों के चित्र रख दिये है देवताएं तो पतित को पावन बनाते ही नहीं वो है देवता तो बनाए किसको दुन यह देता हूं कि है, मन्शों को तो अभी यह ज्ञान है यह नहीं, कहां वो पानी की नंदी, कहां यह देवता हैं, इस समय तुम ज्ञान गंगाओं से ज्ञान इशनान करते हैं, तब ही वो देवता बन जाते हैं, तो तुम बच्चों की अब शेवा है, कौन सी? मनुश्य को देवता बनाने की, यहां तो आत्मा को पवित्र बनाया जाता है, इस ज्ञान से, बाबा के इस ज्ञान से, आत्मा पवित्र बन जाती है, यह तो अभी तो आत्मा को इंजेक्शन चाहिए, शरीर को इंजेक्शन तो लगाते रहते हैं, शरीर के रोग मिटाने के लिए, परन्तु अभी आत्मा जो तमो प्रजान बन गई है, जिस कारण शरीर को भी इतने रोग होते हैं, बाबा कहते हैं, अभी तो हैं, आत्माओं को इंजेक्शन लगाना, ये आत्मा को इंजेक्शन वही सरवशक्ती वान परमात्मा करके लगाते हैं, और अपने बच्चों को सिखाते हैं, कैसे आत्मा को इंजेक्शन लगाकर, पवित्र बनाओ पहले तुम भी पवित्र बनाओ और फिर ये इंजेक्शन लगाओ पवित्र बनाओ तो बाप आकर के ज्ञान और योग का इंजेक्शन देते हैं पांच दावरश पहले भी बाप ने ये ज्ञान और योग सिखाया था जिसको भक्ती मारिक वाले प्राचीन गीतना का ज्ञान और योग कहते हैं प्राचीन, राज, योग मानते हैं, प्राचीन कब और कौन सा वो ग्यान योग ये यतारत नहीं जानते हैं, अच्छा, मिठे मिठे, सिकील दे, बच्चों प्रेद, मात पिता, बाप दादा का, याद प्यार और बोला सबी नहीं, गुद बार्डें, रुहानी बाप की, रुहानी बच्चों को, नामस्ते, रुहानी बच्चों की, रुहानी बाप को, नामस्ते, अभी फिर से मुर्ली का सार, दो पॉइंट्स में, अंदर कोई भी विकलप आवे, तो भी कर्मेंद्रियों से कोई विकरम नहीं करना है, खाता बनता है, जब करम करेंगे, तो उसका खाता बनेगा, राजाई पाने के लिए पवित्रता की पृतिग्या जरूर करनी है, दूसरी पॉइंट, जी ते जी मर कर अपन को छुटा बचा समझना है, एक बाप से ही सुनना और सीखना है, बाकी साब कुछ भूल जाना है, ये है मुल्ली का धार्णा युक्त सार, जिसको हम मनन करते हुए, अपनी धार्णाएं मजबूत करते रहें, आज का वर्दान निश्चे बुद्धी बनकर, कल का वर्दान याद है, जिसको कल का वर्दान याद है, हाथ ठाओ, कल के वर्दान पर अटेंशन किच्वाया था, क्या थी विशेश बात, हाथ आप लोगों ने रिपिट किया होंगा, इसलिए कुमारियों को याद है, चलो भाई, ये सुनते पिर कल का वियाद आएंगा, क्योंकि जैसे कल का वर्दान, जिस बात पर बावा ने ध्यान किच्वाया है, आज वो वर्दान है, निश्चे बुद्धी बनकर, लोकिक में अलोकिक भावना रखने वाले डबल शिवादारी ट्रस्टी बावा याद आ गया, लोकिक के लिए आके कहते हैं बावा इनके दृष्टी को बदल दो, इनके बुद्धी को बदल दो, तो बावा कहते है वो लोकिक भावना है तो वो शुब भावना नहीं पहुचती है इसलिए कई बच्चे निश्चे बुद्धी बनकर लोकिक में अलोकिक भावना रखने वाले डवल शेवादारी ट्रस्टी बावा कई बच्चे शेवा करते करते ठक जाते हैं सोचते हैं ये तो कभी बदलना ही नहीं है ऐसे दिल शिकस्त बाबा कहते हैं बच्चे ऐसे दिल शिकस्त मत बनो निश्चय बुद्धी बनकर मेरे पन के संबन से न्यारे हो चलते चलो कोई कोई आत्माओं का भक्ती का हिसाब किताब चुक्तू होने में थोरा देरी लगती है कहीं होती है ना लौकिक में भक्ती बहुत करते हैं तो बाबा को आके कहते हैं तो बाबा कहते हैं कोई कोई का भक्ती का हिसाब किताब चुक्तू होने में थोरा समय भी लग जाता है इ साखी पन की इस्थिति में इस्थितो कर शान्ती और शक्ती का सहयोग आत्माओं को देती रहू। लोकिक में अलोकिक भावना रखो डबल शेवादारी बनो ट्रस्टी बनो तब ही उसका फल नजर आएंगा। अभी स्लोगन है आज का अपनी स्रेष्ट विर्ती से वायु मंदल को स्रेष्ट बनाना यही सची शेवा है। स्रेष्ट विर्ती से वायु मंदल को स्रेष्ट बनाना यही सची शेवा है।